नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जी हाँ, ये आज हम सभी जानते हैं तुलसी के बीजों के फ़ायदे के बारे में। जी हाँ, तुलसी के पत्तों के फ़ायदे मैंने आप सभी को बताए हैं अपने इस चैनल के माध्यम से, आप सभी देख सकते हैं। लेकिन आप सभी को मैं आज बता दूं कि तुलसी के बीज भी कम गुणकारी नहीं है, बेहद ही फ़ायदेमंद होते हैं। तुलसी का पौधा हर घर की नकारात्मक ऊर्जा को सकारात्मक ऊर्जा में तब्दील कर देता है। जी हाँ, जी हाँ, नकारात्मक ऊर्जा को सकारात्मक ऊर्जा के रूप में तब्दील करने के लिए जानी जाती है तुलसी। कुछ एक लोग तुलसी का इस्तेमाल हेल्थ प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए भी करते हैं, लेकिन मैं आज आप सभी को तुलसी के बीजों से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसमें ayurvedic रूप से protein, fibre, vitamin A, K, carbohydrate, omega three fatty acid और खनिज तत्वों का भरपूर भंडार होता है और इसकी तासीर ठंडी होती है। इसके सेवन से यौन रोग, टेंशन, डिप्रेशन, दिमागी थकान और माइग्रेन जैसी बीमारियों को दूर कर सकते हैं आप। तो आइए आज हम सभी जानते हैं तुलसी के बीजों का सेवन करने से आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। जी हाँ, तुलसी को आप सभी पूजा के रूप में तो जानते ही हैं, हर घर में उपलब्ध भी होती हैं तुलसी, इसीलिए क्योंकि ये बहुत गुणकारी हैं। सबसे पहले तो ये सर्दी खांसी की प्रॉब्लम को दूर करने में कारगर है। जी हाँ, लौंग तुलसी के बीज को एक गिलास पानी में उबाल लीजिए। जब यह आधा रह जाए तो इसमें सेंधा नमक डालकर सेवन कीजिए। दिन में दो बार इसका सेवन सर्दी खांसी और जुकाम से राहत दिलाएगा आपको। इसके अलावा अगर किसी को भी सिर दर्द की समस्या है, तेज सिर दर्द होने पर तुलसी के बीज और कपूर को पीस करके मालिश कीजिए, इससे आपका सिर दर्द तुरंत गायब हो जाएगा। इसके अलावा इसके बीजों का सेवन टेंशन, डिप्रेशन और माइग्रेन को दूर करता है। इसके साथ साथ किसी को भी अगर यौन प्रॉब्लम है, यानी कि दाम्पत्य जीवन खुशहाल नहीं चल रहा है, तो तुलसी के बीज पुरुषों में होने वाली शारीरिक कमजोरी को दूर करने में मदद करते हैं। इसका नियमित रूप से सेवन यौन रोग और नपुंसकता की समस्या को दूर कर देता है। इसके अलावा किसी स्त्री को अगर गर्भ धारण करना है तो मासिक आने पर पाँच ग्राम तुलसी के बीज को सुबह शाम पानी के साथ लेना चाहिए। जब तक मासिक चला न जाए इसका सेवन करते रहिए। पीरियड्स जाने के बाद तीन दिन तक दस ग्राम माजू फल चूर्ण को पानी के साथ लीजिए, इससे आपकी यह समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा ये पाचन तंत्र की समस्या को भी दूर करती है। फाइबर और पाचक एंजाइमों से भरपूर इन बीजों का सेवन पाचन तंत्र को मजबूत करता है। सुबह इसका सेवन भूख को कंट्रोल करता है, जिससे आपका वजन कंट्रोल में रहता है। इसके अलावा योनि में इन्फेक्शन हो गया हो तो तुलसी के बीज और शहद को पानी में मिलाकर दिन में दो बार पीना चाहिए। इससे ब्लैडर किडनी और योनि में इन्फेक्शन की समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा सोराइसिस, जी हाँ, एक्जिमा सोराइसिस को दूर करने के लिए रोजाना तुलसी के बीज को पीसकर नारियल के तेल में मिक्स करके लगाना चाहिए। कुछ समय में ही आपकी यह परेशानी दूर हो जाएगी। इसके अलावा पेट की प्रॉब्लम्स को भी दूर कर सकते हैं आप इसकी सहायता से। रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में इन बीजों को मिला करके पीना चाहिए। इससे कब्ज, एसिडिटी, पेट पेट में गैस और दर्द, गैस एसिडिटी जैसी समस्याएँ दूर हो जाती हैं। तुलसी के बीजों की सहायता से ये बेहद गुणकारी पौधा है। इसके अलावा तुलसी के बीजों से आप अपना वजन भी कम कर सकते हैं। जी हाँ जी हाँ, इसके बीजों में अल्फा लिनोलेनिक एसिड अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि इन बीजों में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड की अधिक मात्रा होने के कारण प्राप्त होता है। यह पोषक तत्व शरीर में वसा को जलाने और चयापचय को बढ़ावा देने में मदद करते हैं। तुलसी के बीजों का एक और लाभकारी गुण यह है कि ये फाइबर से भरपूर होते हैं, जो लंबे समय तक आपकी भूख को संतुष्ट रखते हैं। आप इसका उपयोग दही के साथ कर सकते हैं या हल्की भूख लगने पर स्नैक्स या फलों के सलाद में भी उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही गुणकारी पौधा है ये। इसके अलावा मधुमेह को भी आप इससे नियंत्रित कर सकते हैं। टाइप टू मधुमेह के उपचार के लिए तुलसी के बीज बहुत अच्छे माने जाते हैं, क्योंकि यह रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करते हैं। वे आपके चयापचय को भी धीमा करते हैं और इस प्रकार से कार्बोहाइड्रेट और ग्लूकोज में परिवर्तित करते हैं। आप एक गिलास दूध में तुलसी के बीजों को भिगो करके नाश्ते के रूप में सेवन करें, इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। इसी के साथ साथ आपके कब्ज को भी ये दूर करेगा, क्योंकि इसमें शरीर को डिटॉक्स करने और कब्ज जैसी परेशानियों को दूर करने के लिए तुलसी के बीजों को उपयोग कर सकते हैं आप। इसमें इसके गुण पाए जाते हैं। इसके लिए आप कुछ दिनों तक सोने से पहले एक गिलास दूध में तुलसी के बीजों को मिला करके सेवन कीजिए। यह आपके पेट को साफ करने का कार्य करता है। इन बीजों में आवश्यक तेल होते हैं जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल जैसे गैस को राहत दिलाने में मदद करते हैं और आपके पाचन तंत्र को सुधारने में मददगार होते हैं। जी हाँ, इसी के साथ साथ ही आपके बालों और त्वचा के लिए भी बेहद फायदेमंद होता है और खांसी कफ की समस्या को भी दूर करता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए तुलसी के बीजों के फ़ायदे से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।